बनाती थी, भले मैं जंक फूड भी बनाती थी, मैंने उसको भी खाया है। लेकिन सिर्फ एक चीज है जिस पर आपको ध्यान देना है, जिसकी वजह से जाने अनजाने में ही आपका मोटापा बढ़ता है। तो वो क्या, आजकल हर कोई अपनी फिटनेस को लेकर बहुत ही ज्यादा कॉन्शियस है और हर कोई आज की डेट में फिट रहना चाहता है, मगर फिर भी इतना अच्छा, मतलब हम लोग कभी कभी डाइट प्लान वगैरह भी फॉलो करते हैं, उसके बाद भी कभी कभी हम लोगों का मोटापा कम नहीं होता। एक्सरसाइज भी कर रहे होते हैं, जिम भी ज्वाइन कर लिया होता है, मगर उसके बाद भी हमारा मोटापा जो है वो कम नहीं हो रहा होता। तो जाने अनजाने में हम ऐसी क्या गलतियां कर रहे होते हैं जिसकी वजह से हमारा जो मोटापा है वो कम होने की जगह पर बढ़ता जा रहा होता है। तो आज का ये टॉपिक यही है कि आखिर जाने अनजाने में आप सबका मोटापा क्यों बढ़ता जा रहा है। मैं हूं रचना और स्वागत करती हूं आप सबका अपने YouTube channel Rachana Gupta vlogs पर, जहां पर मैं आपको देती हूं बहुत सारे health tips, fitness exercise, fitness recipes, health tips और भी बहुत कुछ। तो आज का जो ये टॉपिक है इस पर बात करते हैं। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आज का ये टॉपिक आपको कैसा लगा। तो चलो वीडियो को शुरू। आज की डेट में मैं जब भी कहीं पर जाती हूँ ना, हर कोई मुझसे यही एक क्वेश्चन पूछता है कि मैम आपने इतना वेट कैसे लॉस किया। और मैं उन सब लोगों को यही जवाब देती हूँ कि ना तो मैंने कोई डाइट प्लान फॉलो किया था, ना ही मैंने जिम ज्वाइन किया था। उसके बाद भी मैं अब तक अपना बीस केजी वेट लॉस कर चुकी हूँ। और इसके पीछे बहुत बड़ा एक रीज़न था जिसको मैंने फॉलो किया, जो कि आप सब लोग ना अपनी डेली लाइफ रूटीन में इग्नोर करते हो। मतलब आपको पता सब कुछ होता है बट आप इस ओर ध्यान नहीं देते। तो जब मुझसे लोग इस तरीके की ना चीज़ें पूछते हैं तो जब मैं उनको ये छोटे छोटे से पॉइंट्स बताती हूँ तो मुझे लगा कि ये सब चीज़ें आप सब लोगों के साथ भी शेयर करनी चाहिए, इसलिए आज की ये वीडियो मैंने आप सब लोगों के लिए बनाई है। तो आज की ये जो वीडियो है इसका टॉपिक है कि कहीं जाने अनजाने में तो आप सब लोगों का मोटापा नहीं बढ़ता जा रहा। जी हाँ दोस्तों, देखिए जब भी हम वेट लॉस करने की बात करते हैं तो हम सबसे पहले किस चीज़ पर ध्यान देते हैं, डाइट प्लान के ऊपर, ठीक है। और जब सब लोग मुझसे पूछते हैं, देखो मैंने अपने डाइट प्लान को ऐसे कुछ भी सीरियसली ना फॉलो नहीं किया मैंने, हालांकि ना, लेकिन पता है एक मोस्ट कॉमन चीज़ थी कि मैंने घर का बना हुआ खाना खाया था। मैंने सब कुछ खाया है घर पर बना हुआ, इवन आलू के पराठे भी खाए हैं। मैंने कभी भी देसी घी को इग्नोर नहीं किया। और घर में मैं जो कुछ भी बनाती थी, भले मैं जंक फूड भी बनाती थी, मैंने उसको भी खाया है। लेकिन सिर्फ एक चीज़ है जिस पर आपको ध्यान देना है, जिसकी वजह से जाने अनजाने में ही आपका मोटापा बढ़ता है। तो वो क्या चीज़ है, देखो, दो चीजों पर आपको ध्यान देना है जब आप अपना weight loss कर रहे हो। पहली बात तो आप सबसे पहले ना घर का बना हुआ जो भी खाना खाएंगे आपको सिर्फ और सिर्फ वही खाना खाना है। पता है कभी कभी ऐसा होता है कि हम घर पे, मतलब जैसे हमने ना डाइट प्लान अपना सेट किया, ठीक है, अब मान लो डाइट प्लान हमने सेट कर लिया कि हम सुबह ब्रेकफास्ट करेंगे, then lunch करेंगे, then dinner करेंगे, ठीक है। ये तो हो गए हमारे तीन दिन के मतलब मील, ठीक है। इसमें हमने घर का बना हुआ लो कैलोरी वाला खाना बनाया और उसे खाया, ठीक है। इसके अलावा जिन चीजों पर हम ध्यान नहीं देते वो होता है इसके अलावा, है ना। तो इसके अलावा हम क्या करते हैं, जब हमें क्रेविंग्स होती हैं तो हम क्या चीजें खाते हैं? हम खाते हैं बिस्किट, हम खाते हैं नमकीन। नमकीन का मतलब इन the sense बहुत वैरायटी है आजकल मार्केट में नमकीन की, बिस्किट्स की। ऐसा नहीं है कि जो पिज्जा बर्गर वगैरह होते हैं सिर्फ इन्हीं को जंक फूड कहा जाता है, या फिर जब हम weight loss कर रहे होते हैं तो हमको सिर्फ इन्हीं चीजों को छोड़ना होता है। नहीं, ऐसा नहीं होता। मार्केट के जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं और ये बिस्किट नमकीन ना सबके घरों में होते हैं, और इस चीज पे ना कभी कोई ध्यान ही नहीं देता कि बिस्किट और जो नमकीन होती है ना वो हम बहुत कम क्वांटिटी में भी खाते हैं। आप कभी किसी बिस्किट के पैकेट के पीछे की ना कैलोरी देखना कि एक पैकेट में कितनी कैलोरी है, और हम ना एक पैकेट यूं ही खा जाते हैं। जितनी कैलोरी बिस्किट के एक छोटे से पैकेट में होती है ना, उतनी कैलोरी में आप पूरी बड़ी प्लेट भर के खाना खा सकते हैं, और फिर भी उन बिस्किट से हमारा पेट नहीं भरता। उसके अलावा भी हम खाना खाते हैं। तो बस मैं आप सब लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि मान लीजिए हम एक छोटा बाउल भर के नमकीन खा लेते हैं तो उससे हमारा पेट तो नहीं भरता, लेकिन उसमें जो कैलोरी होती है ना, उस छोटी सी कटोरी जो होती है एक नमकीन की, जो एक छोटा सा बाउल होता है, उसमें इतनी सारी कैलोरी होती है जिसमें आप पूरी एक बड़ी प्लेट भर के खाना खा सकते हो। तो बस आपको ना इसी चीज को अच्छे से समझना है कि जब मैं बोलती हूँ कि जंक फूड आपको बाहर का नहीं खाना, का मतलब ये नहीं कि आपको पिज्जा बर्गर नहीं खाना है या फिर आपको मार्केट की टिक्की नहीं खानी है या फिर आपको ऐसी चीजें नहीं खानी, नहीं। सबसे ज्यादा और सबसे कॉमन जो जो चीजें होती हैं जिन पर हम लोग ना ध्यान ही नहीं होते, नहीं देते बिल्कुल भी, वो होती है हमारे घर में रखी होने वाली, हर वक्त अवेलेबल होने वाली बिस्किट और नमकीन, जिसमें बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है और हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। तो ये तो था पहला रीज़न जिसकी वजह से जाने अनजाने में वेट बढ़ जाता है हमारा बिस्किट और नमकीन की वजह से। तो ये आपको बिल्कुल स्किप करना है अगर weight loss कर रहे हो। दूसरी चीज़ एक और होती है जिसकी वजह से जाने अनजाने में आपका वेट बढ़ता है, क्या होता है, मैंने आपको पहले भी कई सारी वीडियोस में ये बताया था कि जब भी हम ना किसी भी चीज में चीनी और नमक को एक साथ ऐड कर देते हैं, ठीक है, उन सब चीजों से हमारी बॉडी में वाटर रिटेंशन बढ़ जाता है। अब देखो इसका एग्जाम्पल ना आप इसी तरीके से ले लो, जैसे कि बिस्किट्स होते हैं, ठीक है, बिस्किट्स होते हैं, केक होते हैं, इन सब चीजों में क्या होती है चीनी के साथ साथ नमक भी होता है, यानी कि शुगर भी होता है और सॉल्ट भी होता है। और मार्केट की जितनी भी आइटम्स होते हैं ना, इन सब में शुगर के साथ साथ सॉल्ट भी ऐड होता है। तो जब भी हम शुगर और सॉल्ट को एक साथ खाते हैं तो हमारा वेट बढ़ने लगता है, क्योंकि बॉडी में ना वाटर स्टोर होने लगता है। इसीलिए कहते हैं कि जब आप फ्रूट्स खा रहे हो ना, तो फ्रूट्स पे भी बहुत सारे लोग ना नमक लगाकर खाते हैं, नमक को स्प्रिंकल करते हैं तब खाते हैं। तो क्योंकि फ्रूट्स में भी शुगर होता है, नेचुरल शुगर, उसके ऊपर आप नमक लगाएंगे तो डेफिनेटली जो मैं आपको बता रही हूँ कि जहां पर शुगर और सॉल्ट एक साथ कंबाइन होता है ना, वहीं पर उसमें ये प्रॉपर्टी क्रिएट हो जाती है कि वो बॉडी के अंदर जाएगा और वो पानी को होल्ड कर लेगा, यानी कि आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन होने लगेगा, जिसकी वजह से आपको पता ही नहीं चलेगा कि ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से आपका वजन बढ़ता जा रहा है। तो जब भी आप ऐसी चीजों को खाएं, मेरी अगर ये वीडियो आप देख रहे हो ना, तो जब भी आप ये वाली गलती करोगे आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि आप कहां पर गलती कर रहे हो और किन चीजों की वजह से जो है आपका वेट वो कम नहीं हो पा रहा। तो ऐसी जितनी भी चीजें हैं जिनमें सॉल्ट और शुगर एक साथ ऐड होता है, उन सब चीजों को खाना आपको बिल्कुल बंद करना पड़ेगा अगर चाहते हो कि ईजिली आपका weight loss हो जाए। तो इसीलिए अपना डाइट प्लान आप जो भी सेट करें उसमें होममेड फूड हो, बिल्कुल होममेड, कंप्लीट होममेड। आप अगर दिन में पाँच से छह मील भी ले रहे हैं छोटे छोटे, तो वो सब कुछ आप घर पर बनाकर खाओ, चाहे जितनी बार खाओ। मैं आपको ये पहले भी बता चुकी हूँ कि जब हम बत्तीस बार वाला फॉर्मूला फॉलो करते हैं, यानी कि ईटिंग मेथड जो होता है चबा चबा के खाने वाला, तो इसमें ये बिल्कुल भी मायने नहीं रखता कि आप दिन में तीन बार खा रहे हो, चार बार खा रहे हो, पांच बार खा रहे हो, फिर छह बार खा रहे हो। आपको जितनी बार भूख लग रही है आप उतनी बार खाओ, लेकिन जैसे ही आपका पेट भर जाए आपको खाना खाना बिल्कुल बंद कर देना है। और हर बार जब भी खाना खाना है आपको चबा चबा के खाना है, कम क्वांटिटी में खाना है और घर का बना हुआ ही खाना है। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने खाने में आपको फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ऐड करने होते हैं। बहुत ही ज़्यादा ईजिली आपका वेट कम होगा, पेट हमेशा भरा रहेगा। और ये छोटे छोटे से जो टिप्स होते हैं ना, इसकी वजह से आप सब कुछ खाते पीते हुए भी, जैसे कि मैंने अपना इतना weight loss किया है ना, आप भी इजीली कर सकते हो। weight loss करने के लिए हमको कोई जिम की तरफ भागने की जरूरत नहीं होती, ना ही हमको बड़े बड़े महंगे महंगे प्रोटीन के डिब्बे खरीदने की जरूरत होती है। हमारे घर में बहुत सारा प्रोटीन देसी और बहुत चीप वाला अवेलेबल होता है, जिसका प्राइस बहुत कम होता है, लेकिन उसके फायदे बहुत ज्यादा होते हैं। मैं जल्द ही आपको इन सब चीजों की वीडियोस भी शेयर करूंगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और आपको समझ में आ गया हो कि जाने अनजाने में आपका वेट किन चीजों की वजह से बढ़ जाता है और आपको पता होता है मगर फिर भी आप इन सब चीजों पे ध्यान नहीं देते, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना मुझे कैसी लगी। और वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर इसी तरीके की आप और भी वीडियोस को देखना चाहते हो, क्योंकि मैं अपने चैनल पर बनाती हूँ फिटनेस वीडियोस, हेल्थ वीडियोस। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी, तो इसे लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो मैं चलती हूँ और मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।